नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NewsroomPost की खास पेशकश स्पोर्ट्स पोस्ट में। कल मुंबई और केकेआर के बीच मैच हुआ। उस मैच में मुंबई ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला किया और वो टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला सही भी साबित हो रहा था। वहां पर मुंबई के गेंदबाजों ने कल के मैच में केकेआर के बल्लेबाजों को बहुत ज्यादा रन बनाने को नहीं दिया। 169 पर वहां पर उसकी टीम को रोक दिया। उसके बाद इस रन को चेस करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि हम इस आईपीएल में देख रहे हैं कि 260 प्लस के स्कोर चेज हो रहे थे, ये तो मात्र 169 रन था। उस समय सभी को लगा कि मुंबई इंडियंस इस मैच को आसानी से जीत लेगी, पर हुआ क्या, कल मुंबई को एक कहते हैं ना कि आसान जीत को उन्होंने ऐसा बना दिया कि उस मैच को वो हार गए। ड्यू पड़ी थी जहां पर बल्लेबाजी करना बहुत आसान था, पर केकेआर के गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी करी, पर उससे भी बेकार जो मुंबई के बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी करी, जिसका नतीजा ये हुआ कि मुंबई को हार का सामना करना पड़ा। इसके बाद क्या था कि फिर से ट्रोलर्स जो है मुंबई इंडियंस को जमकर यहां पर ट्रोल कर रहे हैं और खासकर यहां पर hardik pandya को। अब इसी बीच भारत के एक्स क्रिकेटर irfan pathan जो है उन्होंने बड़े सारे सवाल उठाए। उन्होंने मुंबई इंडियंस की कप्तानी यानी कि hardik pandya की कप्तानी पर बहुत सारे सवाल उठाए। उनके कुछ सवाल थे। सबसे पहले उनका ये कहना था कि मुंबई इंडियंस एक टीम के रूप में नहीं खेल रही, वो एकजुट नहीं दिख रहे, जिसकी वजह से इनको हार का सामना करना पड़ रहा। एक रीजन। दूसरा ये कि उन्होंने सवाल उठाया कि जब आपने शुरुआत में इन फ्रंट आपने 4 से 5 विकेट ले लिया तो आप नमन धीर से 5वां ओवर कैसे करवा सकते हो, छठा ओवर कैसे करवा सकते हो। और ये गलती तो थी, मानना पड़ेगा, क्योंकि आप अगर बुमराह को लाते तो वहां पर एक आध विकेट और मिलने के चांसेस थे, पर छोटी छोटी गलतियां 169 तक पहुंचा गई। पर उसके बावजूद भी हम देखें कल ना रोहित शर्मा चले, ईशान किशन, hardik pandya, सूर्य कुमार को छोड़ के कोई भी नहीं चला और टिम डेविड आते एक दो छक्के मार के वो भी मैच फंसाकर निकल गए। और irfan pathan जमकर बरसे हैं। इससे पहले भी वो hardik pandya को कटघरे में खड़े कर चुके, पर इस बार उन्होंने ये बोला कि इनका सीजन खत्म हो चुका है, इनकी टीम जो है एकजुट नहीं है, इसको देखना होगा कि ये अगले साल कैसे आते हैं, क्योंकि कप्तान का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो कप्तानी hardik pandya नहीं कर पा रहे और रोहित शर्मा की वही कमी थी। और रोहित शर्मा आपको बता दें कल सिर्फ इंपैक्ट प्लेयर के रूप में खेल रहे थे। यहाँ पर irfan pathan ने बड़े सारे सवाल तो उठाए, पर यहाँ पर लोग रोहित शर्मा से भी खुश नहीं है, बाकी सूर्य कुमार यादव से भी बहुत ज़्यादा खुश नहीं है और hardik pandya से तो पहले से भी नहीं थे और होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि रोहित शर्मा टीम के कप्तान रह चुके हैं मुंबई इंडियंस के, भारत की टीम के कप्तान है। T20 world cup में जाने पर परफॉर्मेंस देखा जाए बहुत सारे खिलाड़ियों से भी बदतर परफॉर्मेंस मैं कहूंगा भले ही आप रोहित शर्मा के फैंस हो, पर Rohit Sharma is not doing what he should do, क्योंकि उन्होंने बल्ले से कहते कि उनका हमेशा रहा है, वो आते हैं दो चार चौके इधर उधर मारते, एक दो मैच में मारते, उसके बाद वो चलते नहीं है। पर फिर भी आपके टीम के कप्तान है, आप कैसे कुछ कह सकते हो। पर हाँ, ये है कि hardik pandya के लिए राह मुश्किल हुई है। irfan pathan जमकर बरसे हैं। अब देखना होगा hardik pandya अपनी टीम की वापसी कैसे करवाते, क्योंकि राह बहुत ही बहुत मुश्किल हो गई है। टीम अच्छी है पर वो टीम से परफॉर्मेंस नहीं निकल पा रही। आप सभी को क्या लगता है कि मुंबई इंडियंस कहां पे गलती कर रहा है, जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और देखते रहिए NewsroomPost.